एक नौजवान से एक योगी सन्यासी ने ऐसा क्या कहा कि नौजवान के दसों द्वार खुल गए। ये नौजवान घर की छत से पतंग उड़ा रहा था। डोर अचानक छूटी और हवा में उड़कर वहां पहुंची जहां जंगल में एक योगी बाबा रहते थे। नौजवान वहां गया और अपनी पतंग के बारे में पूछा तो बाबा ने उसकी पतंग दे दिया। बाबा ने कहा, पतंग अच्छी उड़ा लेते हो? नौजवान बोलता है, हाँ, जब कोई ताश खेलने वाला नहीं होता। बाबा कहते हैं, ताश भी खेल लेता है। वह बोला, तो क्या हुआ, ताश तब खेलता हूँ महाराज जब कोई साथी नहीं मिलता दारू पीने के लिए। बाबा कहते, ताश भी खेलते हो, दारू भी पीते हो, वाह। नौजवान आगे कहता है, महाराज दारू तभी पीता हूँ जब कोई साथी जुआ खेलने वाला नहीं मिलता। सन्यासी ने कहा, तू अपनी बुराइयों को ऐसे गिना रहा है जैसे डिग्री बता रहा है अपनी। तू इतनी बुराइयों के दलदल में फंसा है, परमात्मा ने तुझे इंसान बनाकर भेजा है किस लिए? आगे उस नौजवान से बाबा क्या कहते हैं, सुनिए। तुम्हें मरने के बाद सोचो कहाँ जाता, जाने के बाद कौन रिश्ता है निभाता। तुम्हें मरने के बाद सोचो कहाँ जाता, जाने के बाद कौन रिश्ता है निभाता। वो कौन सा लोक, वो है कौन स्थान, कहाँ आत्मा जाती कहाँ जाता इंसान। लख 84 योनि की काया एक सलोनी सी, जीवन की सच्चाई क्या है सुनिए, हाँ सुनिए। जी हाँ, नौजवान को कुछ अच्छी लगी ये बात। पढ़ा लिखा है, पहली बार यहाँ जीवन के भेद के बारे में कुछ सुना तो बाबा से लगाव उसका बढ़ा। कुछ दिन के लिए वो इसी जंगल में सन्यासी जी के साथ ठहर जाता है।
कुछ दिनों में ये योग साधना भी सीख गया। सन्यासी बाबा की संगत का असर नौजवान पर भरपूर हो गया। वह अब पूरी तरह से सत्संगी हो गया है। अभी 4-6 महीने हो चुके यहाँ रहते रहते। उसे अपनी माँ बाप, पत्नी और सभी परिजन की याद सताने लगी। वह इजाजत मांग रहा है घर जाने की। कहता है सबसे मिलकर आ जाऊंगा। बाबा ने समझाया, बेटा इस संसार में कोई किसी का नहीं है, ये रिश्ते नाते सब झूठे हैं। नौजवान कहता है, ऐसे कैसे हो सकता है, मुझे माँ बहुत चाहती है, पिताजी प्यार करते हैं, पत्नी जान छिड़कती है। बाबा कहते हैं, जाना है तो जाओ, मगर आजमाना हो तो आजमा लो। आगे क्या कहते हैं बाबा, सुनते हैं। नौजवान अब अपने घर आया, बीमार होने का ढोंग रचाया। कहता है मुझे कुछ हो जाए, मेरे गुरु को तुरंत बुलाए। जब देर तलक ना जागा नौजवान, देखो सांस थामी है नहीं उसे में है जान। लख 84 योनि की काया एक सलोनी सी, जीवन की सच्चाई क्या है सुनिए, हाँ सुनिए। ये नौजवान बाबा सन्यासी के कहने पर 3 लोगों को आजमाने के लिए बीमार बनकर अपनी सांस को रोका और मरने का नाटक किया। योग साधना के द्वारा ये ऐसा कुछ देर तक कर सकता है। नौजवान को मरा जानकर घर में चीख पुकार मच गई। पत्नी चीख कर दहाड़े मारकर छाती पीटने लगी। माता पिता एक लौते पुत्र के मर जाने पर बिलख रहे हैं। सारे परिजन रोने लगे हैं। जल्दी से नौजवान के गुरु को बुलवाया गया। सन्यासी जी ने देखा और बोले कि ये बालक जिंदा हो सकता है, मैं एक पुड़िया दे रहा हूँ, आप में से जो भी खा ले पुड़िया खाने वाला मर जाएगा, परंतु नौजवान जिंदा हो जाएगा। इतना सुनकर माँ ने कहा, महाराज अभी मेरी उम्र ही क्या है, मैं तो फिर से माँ बन सकती हूँ। पिता से पूछा तो उन्होंने भी कहा, मेरी हाथ की रेखा और पंचांग देखिए, मैं फिर से पिता बन सकता हूँ। तो ठीक है, आप ही पुड़िया खा लें। सन्यासी का जीवन तो उपकार के लिए होता है। इसके बाद पत्नी को कहा पुड़िया खाने को। तब पत्नी ने कहा, स्वामी जी मैं तो अभी नई नवेली हूँ, जवान हूँ, सुंदर हूँ और आजकल तो विधवा विवाह भी हो जाता है। ऐसा कह के सभी लोग कन्नी काट गए, जिन पर नौजवान को बहुत भरोसा था कि ये लोग मुझ पर जान छिड़कते हैं। आगे क्या होता है जानते हैं। सुन लिया बेटे ने घटना ये सारी, झूठी है सब ये रिश्तेदारी। लोग यहाँ जो प्रेम जताते, पैसा रिश्ता नहीं निभाते। सारी दुनिया है झूठी और झूठा है जहान, यहाँ किसी के लिए नहीं जीता ये निशान। लख चौरासी योनि की काया एक सलोनी सी, जीवन की सच्चाई क्या है सुनिए, हाँ सुनिए। अभी कुछ देर पहले नौजवान जब 4 महीने बाद घर आया था, तब इसके लिए सभी लोग ऐसा अपनापन और प्रेम लुटा रहे थे मानो वो कोई युद्ध जीत कर आया है। माँ जबरदस्ती रोटी खिला रही थी, पिता बेहबल हो रहे थे, पत्नी पूरी चाहत बरसा रही थी। बेटे ने समझ लिया सबका हित था, इसमें सबका लाभ था, इसलिए रिश्ते निभाने के लिए बेचैन थे। किंतु बेहोशी से निकलने के बाद नौजवान जान चुका है, समझ चुका है कि ये संसार केवल मतलब का है और दिखावे के लिए नाता रखता है। ऐसे हजारों नौजवान हैं जिनकी उनके घर परिवार में ही कुछ ना कुछ कमाने के कारण इज्जत नहीं है। हजारों नाकारा पतियों को उनकी बीवियों ने छोड़ दिया है। ये दुनिया केवल अपने मतलब के चलते नाता रखती है। सन्यासी जी के साथ में रहते रहते नौजवान को इतना ज्ञान हो गया कि किससे रिश्ता रखें, कौन है सच्चा नाता निभाने वाला। सुनिएगा। नौजवान अभी होश में आया, स्वामी जी से उसने बताया, उसने यहाँ सबको आजमाया, कोई न अपना जगह पर आया। दिया जीवन ईश्वर ने माने उसका ये एहसान, उससे रखें सच्चा नाता सच्चा केवल भगवान। लख 84 योनि की काया एक सलोनी सी, जीवन की सच्चाई क्या है सुनिए, हाँ सुनिए। नौजवान को घंटे भर में जो ज्ञान मिला, ऐसा अनुभव लोगों को कई सालों में नहीं मिल पाता। अपने पराये का भेद देख लिया, एक बात का भरोसा हो गया कि जिसने हमें मनुष्य तन दिया है, जो मानव काया 84 लाख योनियों से गुजरने के बाद मिल जाती है, इंसान उसी परमात्मा को भूल जाता है। हर इंसान ज्ञान नहीं होने से जगत के झूठे नातों में उलझा रहता है और अपना मुक्ति का मार्ग भूलकर कई जन्मों तक भटकता रहता है। कुत्ता, बिल्ली, सुअर, पशु यही इंसान बनता रहता है। मनुष्य तन पाके यदि कोई धनवान या बाहुबली हो जाता है तो उसे उचित अनुचित का भान नहीं रहता, वो अपने ही काम को उचित मानता है। अहंकार में परलोक के कष्ट को भुलाकर वैसा कर गुजरता है जो नहीं करना चाहिए। ये नौजवान आगे क्या कहता है, सुनते हैं। जब कोई दुनिया से जाएगा, साथ किसी का नहीं तू पाएगा। जिसने कभी सत्संग किया ना, कभी किसी से ज्ञान लिया ना।
यमदूत तो तुमको करेंगे परेशान, कोई बाहुबली हो चाहे कोई धनवान। लख 84 योनि की काया एक सलोनी सी, जीवन की सच्चाई क्या है सुनिए, हाँ सुनिए। यमराज किसी को छोड़ता नहीं, वहां घूस नहीं चलती, ना भ्रष्टाचार होता। बुरे लोगों को मरते ही हथकड़ियों में बांध दिया जाता है। जितना सुख और बेईमानी करके भोगते हैं, उससे हजारों गुना ज्यादा कष्ट मिलता है। गरम तेल की कढ़ाई में डाल दिया जाता है। यहाँ आलीशान जीवन जीने वाले वहाँ एक पल के सुकून के लिए यमराज से दया की भीख मांगते हैं, मगर यमराज दया करने की बजाय उन बेईमानों पर आरा चलवाता है जिन लोगों ने मानवता भुलाकर असहाय दुखी लोगों की मदद नहीं करते, रात दिन मौज मस्ती में लगे रहते हैं, धर्म का दिखावा करके पाप और अधर्म के काम करते हैं। ऐसे बगला भक्तों को कुत्तों से नोचवाया जाता है। फिर से नरक का जीवन जीने के लिए आवारा कुत्ते का जीवन देकर इस धरती पर भेज दिया जाता है। इतना जानकर आप स्वयं तय करें आपको अपना जीवन किस रूप में जीना है। सुनते हैं आगे क्या होता है। काया में जब तेरी आग लगेगी, लकड़ी जलेगी और हड्डी जलेगी, पाप न तेरा जल पाएगा, ऊपर किया कर्म जाएगा। कभी किया नहीं तूने भगवान का ध्यान, पापी लोगों में रही यहाँ तेरी पहचान। लख 84 योनि की काया एक सलोनी सी, जीवन की सच्चाई क्या है सुनिए, हाँ सुनिए।
कलयुग में यहाँ ऐसे लोग अधिक मिलेंगे जिनके मुख पर राम का नाम मगर बगल में छुरी रखते हैं। बड़े दयालु और दयावान दिखने के लिए बड़े बड़े धार्मिक आयोजन करते हैं। कहीं से 10 लाख पैदा करके 1 लाख खर्च करके सोचते हैं हमारा पाप कट गया, हमें मुक्ति मिल जाएगी। मुक्ति मिलती है, पाप भी कटते हैं और अगला जन्म भी सुधर जाता है। उसके लिए दिखावे की जरूरत नहीं है। परमात्मा केवल नाम लेने से ही प्रसन्न हो जाता है। आगे सन्यासी जी और नौजवान क्या कहते हैं, सुनते हैं। प्रभु चरणन से तू प्रीत लगा ले, हरि सुमिरन में मन को रमा ले। मुक्ति मिलेगी तुझे मोक्ष मिलेगा, अगला जन्म तेरा सुख में रहेगा। मिल जाएगा तुझको फिर सुख का वरदान। लिखे गीत निरंजन संजो करे गुणगान। लख 84 योनि की काया एक सलोनी सी, जीवन की सच्चाई क्या है सुनिए हाँ सुनिए। जीवन की सच्चाई क्या है सुनिए हाँ सुनिए।